महाराज जी, जैसे हनुमान जी को जामवंत ने शक्तियों को याद दिलाई, आपको भी कभी ऐसा हुआ कि आपको हनुमान जी ने याद दिलाई हो कि आप इतना अच्छा गा सकते हैं, या कोई प्रसंग ऐसा?
हमको कुछ गाना वाना नहीं आता और मैं तो अपने आप को बड़ा एक बहुत तुच्छ सा जीव मानता हूँ। मैं सत्य बता रहा हूँ आपको, मुझे लगता है कि हम कुछ नहीं हैं, हम तो तेरे सहारे ही बस जिंदगी का जीवन जी रहे हैं। लेकिन इतनी तो कृपा का एहसास मुझे सदा लगता है कि एक बार जब हम व्यासपीठ को प्रणाम करके बैठ जाते हैं तो उसके बाद कौन बोलता है, कौन कहता है, कौन सा सूत्र कब सामने ला करके, कौन सी चौपाई, कौन सा दोहा, कौन सा श्लोक कब आकर के खड़ा हो जाता है, ये हनुमान जी की कृपा ही है।
कभी कोई ऐसी अनुभूति हुई हनुमान जी की आपको?
अनुभूति तो पल पल है। मैं दुनिया को कहता हूँ, लोग मुझे कहते हैं आपने हनुमान जी को देखा, आपने हनुमान जी को देखा। मैं कहता हूँ मुझे देखना ही नहीं है। क्यों नहीं देखना? नहीं देखना भाई, क्योंकि मैं उस लायक नहीं हूँ कि मैं हनुमान जी का दर्शन कर सकूं, उसका एहसास। <clears throat> और हनुमान जी कौन है? पवन पुत्र, पवन तनय,
संकट हरण।
वात जातम नमामि। वात कहते हैं हवा को, वात जातम हवा का पुत्र और हवा का बेटा हवा। आप बताइए किसी ने आज तक हवा को देखा है? अभी यहां पर एसी चला दो और हवा आई ठंडी सी, तो आपको क्या होगा? अरे भाई एसी ऑन हो गया भाई, बहुत ठंडी हवा आई है। और आप गारंटेड हो कहते हैं कि सौ की हवा ही है ये, तो दिखाओ दिखाओ। अरे दिखाएं कैसे? देखो पसीना सूख गया हमारा, देखो हमें कितनी ठंडी हवा मिल रही है भाई, देखो हम कितने आनंद में हो गए। दिखती नहीं है, काम पूरा करती है। यही है हनुमान जी, दिख नहीं रहे हैं, एहसास हर समय है। हनुमान जी एक एहसास है, हनुमान जी एक पॉजिटिविटी है, हनुमान जी एक गुड थॉट है, हनुमान जी एक डिवाइन पावर है, और हनुमान जी एक ऐसा तत्व है जो बोलता नहीं, करता है, बस।